Hello friends, welcome to Samadhan education. आज हम लोग बात करेंगे vdo भर्ती 2018 Exam को लेकर बात करेंगे। आगे बात करेंगे किन Student को Exam देने का मौका नहीं मिलेगा, इसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा, हमारे चैनल पर अपडेट रहने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। आप हमको इंस्टाग्राम पर फॉलो करना चाहते हैं, इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है। जो Student UPSSSC PET की तैयारी करना चाहते हैं तो वो Chakshu पब्लिकेशन या Exampur की बुक खरीद सकते हैं। PET का फुल सिलेबस इन दोनों बुक में दिया गया है। आपको 10 बुक पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इन दोनों बुक में से आप किसी बुक से तैयारी कर सकते हैं। दोनों बुक PET के लिए बेस्ट बुक है। तो Exampur की बुक Chakshu पब्लिकेशन से सस्ती बुक है, ये बुक आपको कम दाम में मिल जाएगी। तो आप दोनों बुक को ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं और ऑफलाइन भी खरीद सकते हैं। मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, आप वहां जाकर दोनों बुक देख भी सकते हैं और ख़रीद भी सकते हैं। तो दोनों बुक पर ऑफर भी चल रहा है। अब बात कर लेते हैं vdo भर्ती 2018 को लेकर। लगभग 14 लाख Student ने फॉर्म फिल किया था vdo भर्ती 2018 के लिए, लेकिन सभी Student Exam नहीं दे पाएंगे। इसको लेकर काफ़ी Student comment कर रहे थे कि सभी को Exam देने का मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा, क्योंकि लगभग 14 लाख Student ने फॉर्म फिल किया था। आपने फॉर्म में कोई गलती की है और पिछली बार आपका एडमिट कार्ड नहीं आया था, तो इस बार भी आपका एडमिट कार्ड जारी नहीं होगा। तो जिन Student के एडमिट कार्ड जारी किए गए थे उन सबको Exam देने का मौका मिलेगा, चाहे आपने Exam दिया हो या आपने Exam ना दिया हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है आपने Exam दिया है कि नहीं दिया है। यदि आपका एडमिट कार्ड जारी हुआ था तो इस बार भी आपका एडमिट कार्ड आएगा और आपको Exam देने का मौका मिलेगा। ज़रूरी नहीं है कि आपका सिलेक्शन, आपने Exam दिया है तो आपका सिलेक्शन हुआ हो, आपका सिलेक्शन ना हुआ हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। इन सबको Exam देने का मौका मिलेगा जिनका एडमिट कार्ड जारी हुआ था। लेकिन यदि आपका एडमिट कार्ड जारी नहीं हुआ था तो आपको Exam देने का मौका नहीं मिलेगा। इस भर्ती को लेकर Student कोर्ट जाने वाले हैं, क्योंकि जो सिलेक्टेड Student है तो वो कोर्ट जाने वाले हैं, क्योंकि वो ज्वाइनिंग की मांग कर रहे हैं। तो कोर्ट बंद होने की वजह से अभी ये मामला कोर्ट नहीं पहुंचा है। तो Student जल्द से जल्द कोर्ट जाने की तैयारी में है, क्योंकि वो तो इतने टाइम से ज्वाइनिंग की उम्मीद लगाए बैठे थे कि ज्वाइनिंग मिलेगी, जो मेहनत से ईमानदारी से सिलेक्ट हुए थे। इसलिए वो जल्द से जल्द कोर्ट जाने की कोशिश में है, क्योंकि वो ज्वाइनिंग की मांग कर रहे हैं और ये बात सही भी है, उन्हें ज्वाइनिंग मिलनी चाहिए थी। जो इतने सालों से तैयारी कर रहे थे, ईमानदारी से मेहनत से सिलेक्ट हुए थे, तो उन्हें ज्वाइनिंग मिलनी चाहिए थी।
मान सकते हैं कि इस भर्ती में धांधली हुई है, लेकिन उन Student का क्या कसूर है जिन्होंने मेहनत से, ईमानदारी से सिलेक्शन लिया था। भर्ती में पहले धांधली होती है, फिर भर्ती को रद्द किया जाता है। उसमें वो Student भी परेशान होते हैं जो इतने सालों से मेहनत करते हैं, दिन रात पढ़ाई करते हैं, इतनी मेहनत के बाद वो एक जॉब में सिलेक्शन पाते हैं और फिर वो भर्ती रद्द कर दी जाती है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, उन Student को ज्वाइनिंग मिलनी चाहिए थी जो मेहनत से, ईमानदारी से सिलेक्ट हुए थे। तो वो Student जल्द से जल्द कोर्ट जाने की तैयारी में है और आयोग भी जल्द से जल्द इस एग्ज़ाम को कराने की तैयारी में है। आयोग की यही कोशिश है कि जल्द से जल्द एग्ज़ाम को करा दिया जाए। तो 20 मई तक कोई एग्ज़ाम नहीं होगा, लेकिन इसके बाद यदि कोरोना की स्थिति सही होती है तो 100 परसेंट, ये 100 परसेंट है कि जून जुलाई में vdo भर्ती 2018 का एग्ज़ाम करा दिया जाएगा। तो आप सभी Student अपनी तैयारी कंटिन्यू रखें, अपनी तैयारी को ना रोकें, क्योंकि सबसे पहले vdo भर्ती 2018 का ही एग्ज़ाम कराया जाएगा। आयोग इस पे काम भी स्टार्ट कर दिया है, आयोग इस पर काम भी कर रहा है, क्योंकि उसकी कोशिश यही है कि जल्द से जल्द इसका एग्ज़ाम करा दिया जाए, क्योंकि नहीं तो Student कोर्ट भी जा रहे हैं। इस टाइम कोर्ट इसलिए नहीं जा पा रहे हैं क्योंकि कोर्ट बंद चल रहा है। ऐसा टाइम, ऐसे टाइम पे ही ये हुआ है, vdo भर्ती ऐसे टाइम पर रद्द हुई है कि Student इस टाइम कुछ कर भी नहीं पा रहे हैं। कोर्ट, एक तो कोविड नाइन्टीन की वजह से Student परेशान है, कोविड नाइन्टीन की वजह से अब संडे को लॉकडाउन रहेगा, Student अब कुछ ज़्यादा कर भी नहीं सकते हैं, धरना प्रदर्शन भी नहीं कर सकते हैं क्योंकि vdo भर्ती रद्द हुई है। तो Student चाहते कि वो धरना प्रदर्शन करते तो धरना प्रदर्शन भी नहीं कर सकते हैं क्योंकि पंचायत चुनाव चल रहे हैं। पंचायत चुनाव के बाद ही धरना प्रदर्शन हो सकता है। इसके बाद अब कोविड नाइन्टीन का मैटर आ गया है, कोविड नाइन्टीन की वजह से Student परेशान हो, हो चुका है कि इसकी वजह से भी अब Student धरना प्रदर्शन नहीं कर पाएगा क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा भीड़ इकट्ठी नहीं हो सकती है इस, क्योंकि कोविड नाइन्टीन को लेकर भी स्थिति बहुत ख़राब चल रही है। यूपी में स्थिति बहुत ख़राब है, बड़े-बड़े शहरों में केसेस बहुत ज़्यादा निकल रहे हैं, केसेस दिन पे दिन बढ़ते ही जा रहे हैं, केसेस कम नहीं हो रहे हैं। तो आगे बात कर लेते हैं, इसको मैं टेलीग्राम चैनल पर डलवा दूंगी, आप वहां जाकर देख सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो इसमें कहा गया है IT कंपनियां एक लाख युवाओं को देगी नौकरी। तो एक लाख युवाओं को नौकरी देगी, देख लेते हैं इसमें आगे देख लेते हैं। देखिए टीसीएस, इंफोसिस, विप्रो और एचसीएल टेक की बड़ी तैयारी है। 45% ज़्यादा भर्तियां करेगी 2021-22 में IT कंपनियां। तो किस कंपनी में कितनी नौकरी, इसको देख लेते हैं। टीसीएस की, इंफोसिस, विप्रो, एचसीएल, तो 2020-21 में और 2021-22 में। तो देखिए टीसीएस चालीस हज़ार और इक्कीस बाईस में भी चालीस हज़ार, इंफोसिस इक्कीस हज़ार, इक्कीस बाईस में छब्बीस हज़ार, विप्रो नौ हज़ार, इक्कीस बाईस में नौ हज़ार से ज़्यादा, एचसीएल दस हज़ार और इक्कीस बाईस में बारह हज़ार। तो देख लेते हैं। देश में IT क्षेत्र की चार दिग्गज कंपनियां चालू वित्त वर्ष में करीब एक लाख युवाओं को रोजगार देगी। टीसीएस, इंफोसिस, विप्रो और एचसीएल टेक ने 2021-22 में बम्पर भर्तियां करने का ऐलान किया है। कंपनियां पिछले वर्ष से 45% ज़्यादा रोजगार देंगी। कोविड 19 के दबाव में भारत सहित दुनिया भर में डिजिटलीकरण को तेजी से अपनाया जा रहा है। संक्रमण से सुरक्षा के लिए अधिकतर कंपनियां अपने कर्मचारियों से वर्क फ्रॉम होम करा रही हैं, तो ऑनलाइन काम चल रहा है। इस कारण तकनीकी सहयोग और डिजिटल संचालन की मांग कई गुना बढ़ गई है। तो आप देख ही रहे हैं कोविड नाइन्टीन की वजह से इसकी मांग बढ़ गई है, तो इसे पूरा करने के लिए नई भर्तियां करनी पड़ेंगी। देश की सबसे बड़ी IT company Tata consultancy services TCS ने 2021-22 में चालीस हज़ार युवाओं को नौकरी देने का ऐलान किया है, तो जिसकी शुरुआत हो चुकी है। इंफोसिस छब्बीस हज़ार तो एचसीएल टेक बारह हज़ार युवाओं को रोजगार देने की तैयारी में है। विप्रो के मानव संसाधन अधिकारी सौरभ गोविल का कहना है कि 2021-22 में पिछले साल से ज़्यादा रोजगार देंगे। पिछले साल कंपनी ने 9000 भर्तियां की थी, तो इस बार ज़्यादा भर्तियां होंगी, 45% ज़्यादा भर्तियां इस बार होंगी। तो आगे देख लेते हैं। आगे कहा गया है प्रदेश की औद्योगिक नगरी में प्रोजेक्ट लगाने के लिए तेरह निवेशकों को जमीन देने की तो जमीन देने की मंजूरी दी गई है। नोएडा में तीन हज़ार आठ सौ सत्तर करोड़ का निवेश, पचास हज़ार को रोजगार, तो पचास हज़ार को रोजगार मिलेगा। आगे देखिए सैमसंग में, तो सैमसंग ने मोबाइल स्क्रीन का उत्पादन शुरू किया है, तो इसका उत्पादन शुरू किया है शुरू किया है तो पचास हज़ार को रोजगार मिलेगा। और यहाँ से आपने देखा ही है एक लाख युवाओं को नौकरी मिलेगी। तो इस बार ज़्यादा भर्तियाँ होंगी, तो आप इसको लेकर कोई भी जानकारी मुझे मिलती है तो मैं आप तक पहुंचाने की कोशिश ज़रूर करूंगी। जो Student यहाँ जॉब करना चाहते हैं तो आप अच्छी खबर है, क्योंकि इस बार ज़्यादा भर्तियाँ होंगी। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद, जय भारत।